बहुत लोगों को बैंगन खाना पसंद नहीं होता, लेकिन जब ये साधारण से दिखने वाली आलू बैंगन की सब्ज़ी आप थोड़ा सा स्पेशल करके बनाएंगे ना, तो वास्तव में स्पेशल बन जाएगी और ना खाने वाले भी इसे उंगलियां चाट चाट कर खाएंगे। हेलो, मैं सुनीता सिंह, स्वागत है आपका Payas Kitchen में। तो शुरू करते हैं बनाना आलू बैंगन की सब्ज़ी। यहाँ आलू बैंगन बनाने के लिए मैंने लिया है 500 ग्राम छोटे वाले बैंगन, और बैंगन आप हमेशा वैसे लीजिए जो एकदम देखने में डार्क कलर के हों और इसमें बीज ना हो। साथ में लिया है मैंने 400 ग्राम आलू और दो मीडियम साइज़ की प्याज, दो टमाटर मीडियम साइज़ के। तो अब हम इनको काट लेते हैं। काटने से पहले सारी सब्जियों को दो बार ज़रूर धो लें। काटते समय ध्यान रखना है कि हमें सब्जियों को एक ही शेप में काटना है। अगर आप बैंगन लंबे काट रहे हो तो आलू भी लंबे काटने हैं, बैंगन चौकोर काट रहे हो तो आलू को भी चौकोर काटना है। यहाँ पे मैंने बैंगन के दो टुकड़े करके दोनों में से तीन तीन पीस किए हैं। इसको मैंने बड़ा बड़ा काटा है क्योंकि बैंगन एकदम सॉफ्ट हो जाते हैं और ज़्यादा छोटे रहेंगे तो सब्ज़ी घुल जाएगी, क्योंकि सब्ज़ी दिखने में भी अच्छी लगनी चाहिए। इसी तरह मैंने आलू को भी जिस तरह एक एक पार्ट से तीन तीन किए थे, उसी तरह आलू को भी कर लेंगे। अब इसी तरह से हम सारी सब्जियों को काट लेते हैं। अब देखिए हमारे यहाँ सब्ज़ी कट कर तैयार हो गई है। सारे आलू कट गए हैं, बैंगन कट गए हैं और मैंने यहाँ टमाटर को थोड़ा छोटा-छोटा काटा है क्योंकि हमें इसका मसाला बनाना है, और प्याज को भी मैंने लंबा-लंबा काटा है। यहाँ दो बड़ी Spoon भर के मैंने मस्टर्ड ऑयल के लिए हैं। आप जो भी ऑयल पसंद करें आप उसमें अपना खाना बनाएं। अब इसमें गर्म हो जाने के बाद जो कटे हुए आलू हैं ना, मैं इसमें डालकर उसको हल्का-हल्का भून लूँगी। भूनने से क्या होगा, जो आलू हैं वो ग्रेवी में जाने के बाद घुलेंगे नहीं और उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाएगा। तो जब आलू में ऊपर एक थोड़ी हार्ड सी लेयर आ जाए जो लाइट ब्राउन कलर की हो, उसके आने पर आप आलूओं को इस तरह से अलग निकाल लें। अब बचे हुए ऑयल में जो कटे हुए बैंगन हैं आप उसको डालकर फ्राई कर लें। ऐसा करने से सब्ज़ी का जो टेस्ट है वो जस्ट डबल हो जाता है। आप एक बार इस तरह से सब्ज़ी बनाकर देखिए, फिर देखना है कितना टेस्टी लगती है खाने में। तो और टेम्परेचर जो है गैस का हमें वो हाई रखना है। अगर हम लो फ्लेम पर इस तरह से इसको भूनेंगे बैंगन को तो वो घुल जाएंगे। अगर हाई टेम्परेचर पर हम इसको भूनते हैं तो इसके ऊपर एक थोड़ी हार्ड सी लेयर बन जाएगी और ग्रेवी में जाने के बाद में बैंगन घुलेंगे नहीं। तो अब इसको हम निकाल लेते हैं। देखिए हल्के से ब्राउन कलर के हो गए हैं बैंगन। अब इसमें हम डालेंगे टू टीस्पून ऑयल।
और ऑयल डालने के बाद आधा चम्मच मैंने इसमें जीरा डाला है और जब जीरा पूरी तरह से चटकने लगेगा तब इसमें डाली है मैंने एक बड़ी इलायची, एक टुकड़ा दालचीनी का और एक तेज़पत्ता। खड़े मसालों को हमें हमेशा लो फ्लेम पर ही भूनना चाहिए ताकि उनका जो अपना ऑयल होता है वो जले ना और उसमें अच्छी सी स्मेल आने लगे। अब इसमें हम प्याज डालकर उसको भून लेंगे। प्याज को हमें डार्क ब्राउन नहीं भूनना है, बस तब तक भूनें जब तक कि वो ट्रांसपेरेंट ना हो जाए। अब इसमें हम ऐड कर लेते हैं सूखे मसाले, जिसमें मैंने लिया है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और दो चम्मच धनिया का पाउडर। और बस इनको थोड़ी देर भून के हल्की हल्की आंच पर अब इसमें हम ऐड कर देंगे कटे हुए टमाटर। कटे हुए टमाटर डालने के बाद में हमें इसमें डालनी है नमक, क्योंकि नमक डालने पर टमाटर एकदम से सॉफ्ट हो जाते हैं। तो अब इसमें हम नमक डाल लेते हैं। नमक हमें टेस्ट के अकॉर्डिंग डालनी है, जितनी आपकी सब्ज़ी है। अब इसको थोड़ी देर चलाने के बाद में हम ढक के रख देंगे और गैस की फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है, वरना तो नीचे से मसाले लग जाएंगे। अब मसाले को हमें तब तक भूनना है जब तक कि मसाला तेल को ना छोड़ दे और टमाटर ना गल जाए। जब मसाला पूरी तरह से भुन जाएगा तब जो हमने आलू बैंगन फ्राई करके रखे थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे। देखिए इस तरह से। और यहाँ पे जो हमारे आलू बैंगन हैं वो फ्राई करते समय काफ़ी सॉफ्ट हो चुके थे, लगभग 50% गल गए थे। तो सब्ज़ी को हमें ज़्यादा देर तक गलाना नहीं पड़ेगा, ये इसी तरह से थोड़ी देर के लिए हम इसे ढककर रख देंगे और सब्ज़ी अपने आप ही सॉफ्ट हो जाएगी। चलिए दो मिनट के लिए हम इसको हम ढक देते हैं और गैस की फ्लेम को स्लो कर देते हैं। दो मिनट के बाद जब हम इसको खोल कर देखते हैं तो देखिए हमारी सब्ज़ी बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। ये देखिए देखने में कितनी अच्छी लग रही है, एकदम टेम्पटिंग, कितनी ब्यूटीफुल। अब इसको चेक कर लेते हैं कि हमारी सब्ज़ी गली है या नहीं। एकदम बैंगन देखिए एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। आलू को चेक करते हैं, आलू भी यहाँ पूरी तरह से गल गए हैं। सब्ज़ी बनकर तैयार है। अब इसे हम जैसे भी खाना चाहते हैं, थोड़ी ग्रेवी वाली या सूखी, वैसे तो ये सब्ज़ी सूखी अच्छी लगती है, इसमें ज़्यादा ग्रेवी अच्छी नहीं लगती। तो इसमें अपने खाने के अकॉर्डिंग आप इसमें पानी ऐड कर लें।
और बस एक मिनट के लिए और इसमें उबाल आने दें। अब लास्ट में हम डालेंगे एक चम्मच Garam Masala. ये घर का कुटा हुआ Garam Masala है, आप ये ज़रूर डालें, इससे इसकी खुशबू और टेस्ट दोनों इन्हेंस होंगे। सब्ज़ी बनकर तैयार है। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है खाने में। आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ, जैसा भी आप खाना चाहें आप खाइए और कमेंट में बताइए कि आलू baingan ki sabji कैसी बनी है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।